श्री गनेशा ये नमहा, नमशकार दोस्तों दोस्तों, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आप पर किस तरे का प्रभाव डालने वाले है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में चोथे भाव में रहेंगे जी हाँ, चोथे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता, तो इस दिन आपको थोड़ा साउधान रहना जरूरी होगा, साउधानिय अबरतनी जरूरी होगी, ये समय आपके लिए मिला जुला भी साबित हो सकता है, इस दिन अगर आप पैसों का निवेश करना चाहते है तो सोच समझ कर करें, और अगर टाल दे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, इस समय में कुछ मामलों में साउधानी बरतना जरूरी रहेगा, किसी तरह के लापरवाही आपको इस समय में महेंगी पढ़ सकती है, इस दिन आपको सिरदर्द की शिकायत रह सकती है, बस थोड़ा साउधानी और समझदारी से काम लेना होगा, साउधानी बरतनी जरूरे रहेगी, नहीं तो आप किसी गलत मतिये पर पहुच सकते हैं, इस समय में आपके बिजनेस के क्षेतर में दिन ठेक ठाक सा रहेगा, कुछ अडचनों का सामना आपको करना पढ़ सकता है लेकिन फिर भी धन के क्षेतर में दिन अच्छा रहेगा, बस कहीं निवेश करना है तो साउधानी जरूर बरते, किसी अच्छे व्यक्ती से सलाज जरूर ले, बिजनेस से जुड़ी किसी तरह की समस्या आज आज आपको थोड़ा परेशान कर सकती है, लेकिन कोई बड़ी के साथ रिष्टे अच्छे रह सकते है, इस समय में अगर आप नोकरी ढून रहे है, तो प्रयास जारी रखे, नोकरी मिल सकती है, नोकरी मिलने के लिए समय अनुकुल है, इस समय में जमीन जायदात के कामों में आपको मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में अगर आप कोई नय या सामान घर आ सकता है, इस समय में आपकी इच्छाय कई मामलों में पूरी हो सकती है, अगर स्टूडंस की बात करें, तो स्टूडंस के लिए ये समय मिला जुला सरहेगा, ना ज्यादा अच्छा, ना ही ज्यादा बुरा, आप पढ़ाई में पूरी तरीके से कॉनसेंट्रि करोगे वो आपके काम जरूर आएगी ये एक खास बात रहेगी आपकी married life इस समय में बहुत अच्छे रहेगी एक दुसरे को समझने में आसानी होगी पार्टनस एक दुसरे को बहुत अच्छे तरे से समझ लेंगे married life enjoy करने के लिए समय अनुकुल है अगर love life की बात करते हैं तो love life के लिए भी आज का दिन आनन से बरा रहेगा, romance से बरा रहेगा काफी शुब रहेगा, partners के बीच अच्छा तालमेल रहेगा, love life के लिए भी हर प्रकार से दिन अनुकुल ही है आज आपकी सेहत भी ठीक ठाक रहेगी फिजिकली आप काफी फिटर होगे लेकिन mentally थोड़ा डिस्टर्ब रह सकते हो मानसीक परिशानी, थोड़ा तनाव और सिर्दत की सिकायत आपको रह सकती है किसी चीज के बारे में टेंशन हो सकता है, कोई चीज आपको काफी परिशान कर सकती है बाकी स्वास्ते से जुड़ी कोई समस्या नहीं रहेगी पूरानी परिशानियों में भी आपको आराम मिल सकता है आज एक बात का ध्यान ज़रूर रखे चंदर के चोते घर में होने से आपको चिड़ चिड़ा हट होगी छोटी छोटी वज़े से आप जगड़े भी कर सकते हो तो इस दिन इस तरह की बाते दिखाई देती है तो आपको शान्ती बनाए रखनी है ताकि मामला वही खतम हो जाए और इस दिन किसी औरों के जगड़ों से भी आपको दूर ही रहना चाहिए इस दिन आपके लिए माते पर चंदन का टिका या केसर का टिका लगाना बहुत अच्छा रहेगा अगर आप मंदिर जाते हैं तो एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डाले और आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना जरूर करे इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तेमाल करना बहुत शुब रहेगा और दो अंक आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभा प्रवित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते च बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरकी ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद